Everyone, this is PURU JANUTHARIA. आज हम एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हुए हैं। आज अपन डिस्कस करेंगे DSSSB में जो न्यू वैकेंसी आई है, सेक्शन ऑफिसर की वैकेंसीज आई हैं DSSSB में, ठीक है। कंबाइंड एग्जामिनेशन 2023 के थ्रू आई है, ठीक है। पोस्ट कोड रहेगा 803/23, ठीक है। इससे रिलेटेड कंबाइंड एग्जामिनेशन 2023, इसमें L D C, stenographer etcetera जितनी भी सारी वैकेंसीज थी उससे रिलेटेड वीडियोस मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुका हूँ, उसकी भी वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। तो आज अपन जो डिस्कस करेंगे वो इसमें डिस्कस करेंगे कि पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, एज क्या रहेगा, इसकी फ़ी क्या रहेगी, कैटेगरी वाइज इनकी वैकेंसीज वगैरह क्या है, ठीक है। फॉर्म जो स्टार्ट होंगे वो 9 जनवरी 2024 से स्टार्ट होंगे और इसकी जो क्लोजिंग डेट रहेगी वो रहेगी 7 फरवरी 2024 रात के 12 बजे तक, ठीक है। पोस्ट जो रहेगी वो सेक्शन ऑफिसर की है, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, ठीक है। पोस्ट कोड रहेगा 803/23। तो चलिए अपन देख लेते हैं पोस्ट जो है वो कैटेगरी वाइज कितनी कितनी कैसे कैसे है, ठीक है। तो पहली है सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली में, ठीक है। पे लेवल इसका रहेगा 6, जनरल की 40 वैकेंसी है, ओबीसी की 25, एससी की 13, एसटी की 6, ईडब्ल्यूएस की 5, टोटल 89 वैकेंसीज हैं। इसके अलावा पीडब्ल्यूबीडी की वैकेंसी जो है वो है 4, ठीक है। एक्स सर्विसमैन और एसपी इन दोनों की कोई भी वैकेंसीज नहीं है। अगला है सेक्शन ऑफिसर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है न्यू दिल्ली म्युनिसिपल काउंसिल, ठीक है। पोस्ट की बात की जाए तो पोस्ट है सॉरी 19, लेकिन पे लेवल की बात करें, पहले पे लेवल कितना है 6, ठीक है। यूआर में 2 वैकेंसीज हैं, ओबीसी की 8 है, एससी की 4 है, एसटी की 2, ईडब्ल्यूएस की 3, टोटल 19 वैकेंसीज हैं। And PWBD ex serviceman और एसपी की कोई भी वैकेंसीज नहीं है। तो टोटल वैकेंसीज की बात करें तो टोटल वैकेंसीज है 108 प्लस 4, तो one zero sorry one one twelve, one one two, एक सौ बारह, वन ट्वेल्व, ये वैकेंसीज रहेंगी, ठीक है। अभी अपन देख लेते हैं कि इनके लिए क्या क्या चाहिए, एलिजिबिलिटी वगैरह क्या है, कैसे है, ठीक है। तो municipal corporation of Delhi department section officer post हो गई, ठीक है। अपनी कैट ये डिसाइड मतलब डिस्क्राइब कर दिया अपन ने कि किस किस कैटेगरी की कितनी कितनी सीट रहने वाली है, ठीक है। अभी देख लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो एसेंशियल क्या है, डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में या फिर इन साइंस विद बॉटनी, ठीक है। बॉटनी के साथ डिग्री हो साइंस में, बीएससी जैसे बोलते हैं, जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री मोस्टली चलता है, ठीक है, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, फ्रॉम रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इक्विवेलेंट, ठीक है। डिजायरेबल है अगर आपके पास एक्सपेरिमेंट है, सॉरी एक्सपीरियंस है, experience in the field of ornamental horticulture या लैंडस्केप गार्डनिंग में तो बहुत ज़्यादा बेटर है, ठीक है। एसेंशियल नहीं है, डिजायरेबल है, हो तो अच्छा है। Desirable as mentioned एवं इन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एवं, ठीक है।
पे स्केल की बात की जाए तो पैंतीस चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ, pay level six group B की जॉब है। एज होनी चाहिए अठारह से सत्ताईस के बीच में, ठीक है। और अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो या फिर एम्प्लॉय हो एम सी डी के, ठीक है, तो आप सैंतीस साल तक अप्लाई कर सकते हो, otherwise eighteen to twenty seven. और एस सी एस टी का जो रिलैक्सेशन रहता है वो अलग, ठीक है। आगे देख लेते हैं, अगला जो है उसके लिए एसेंशियल क्या है, फर्स्ट क्लास और second class degree in BSc agriculture with two year experience in ornamental horticulture और लैंडस्केपिंग इन गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट और ऑर्गेनाइजेशंस और रिप्यूट, ठीक है। तो आपके लिए क्या है कि एक्सपीरियंस चाहिए चाहिए, एक तो बीएससी चाहिए फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास एग्रीकल्चर में, दो साल का एक्सपीरियंस कंपलसरी है, ठीक है। डिजायरेबल ऐसा कुछ नहीं है इसमें, लेकिन एसेंशियल जैसा कि आपको पहले दर्शाया गया है कि वो ज़रूरी है। ग्रेड पे सेम है, ठीक है। ग्रुप सी की जॉब है ये, वो ग्रुप बी की थी, ये ग्रुप सी की है। एज की बात की तो अठारह से बत्तीस साल, ठीक है। इसमें बीएससी के अप्लाई नहीं कर सकते, इसमें ओनली एग्रीकल्चर बीएससी जिन्होंने कर रखा है सिर्फ वही अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से बत्तीस नॉर्मल, बाकी का एस सी एस टी वगैरह पी एच का जो भी रहता है वो अलग है, ठीक है। ये इसका रहेगा। अपन बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन स्कीम क्या रहेगी, तो दो टायर में एग्जाम रहेगा, ठीक है। तो टायर वन में क्या होगा, टू our का रहेगा, जिसमें 200 क्वेश्चन एमसीक्यूज आएंगे, टोटल 200 मार्क्स के। डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन आएगा बिल्कुल नहीं, मतलब लिखित में कोई एग्जाम नहीं होगा। ग्रांड टोटल 200 का, ठीक है। इसका सिलेबस की बात की जाए तो सिलेबस रहेगा इसका general awareness, general intelligence and reasoning ability, arithmetic and numerical ability, test of Hindi language and comprehensive, test of English language and comprehension, ठीक है। सारे 20-20 मार्क्स के आएंगे, 20-20 क्वेश्चन आएंगे सभी में से, टोटल 100। सेकंड इसी में पार्ट आएगा, वो आएगा सब्जेक्ट क्वालिफिकेशन रिलेटेड पेपर, वो 100 मार्क्स का आएगा, ठीक है। फिर टीयर सेकंड में क्या होगा, वो भी टू our का है, ठीक है। 200 क्वेश्चन, 200 नंबर के, डिस्क्रिप्टिव नो और टोटल 200 का। इसमें क्या रहेगा, सेक्शन ए में सब्जेक्ट या क्वालिफिकेशन रिलेटेड पेपर रहेगा, ठीक है। 150 मार्क्स का, 150 क्वेश्चन, 75% वेटेज इसी का रहेगा। सेक्शन बी क्या रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रहेंशन, 50 मार्क्स का, 50 क्वेश्चन, 25% वेटेज इसका रहेगा। तो इंग्लिश जो है वो आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, आप तैयारी करिए आराम से, रिलैक्सेशन वगैरह ये रहा, ठीक है। एस सी एस टी का 5 साल, ओ बी सी का 3, और जो भी एक्सेट्रा जितना भी दे रखा है वो सब आप रीड कर सकते हो, ठीक है। तो good luck for exam, thank you.